कानपूर वासियों को नए साल का तोफा कानपूर मेट्रो के रूप में मिलने जा रहा है प्रधान मंतरी आज सफर करते हुए आयाइटी कानपूर से गेता नगर तक मेट्रो में सवार हो करके जाएंगे और सफर करेंगे और इसके बाद बुदवार सुबह 6 बजे से राद 10 बजे तक मेट्रो में सफर कर पाएंगे कानपूर वासि सुबह 6 बजे से राद 10 बजे तक कानपूर मेट्रो चलाई जाएगी आयाटी कानपूर से मोती हील तक जो प्राइटी सेक्शन है उस पर इस मेट्रो को चलाए जाएगा और यात्री सेवाएं बुद्वार सुबह 6 बजे से शुरू हो जाएगी शुरुवात में QR कोड से टिकट की सुविधा होगी इसके बाद लोगों के लिए स्मार्ट कार्ट सुविधा भी शुरू की जाएगी इसी के साथ UPMRC यानि उत्तरप्रदीश मेट्रो रेल कॉर्परेशन आने वाले दिनों में गो स्मार्ट कार्ट भी पेश करेगा जो एकल यात्रा पर 10 फीजदी की छूट यानि 10 प्रसिशत की छूट आपको प्रदान करेगा ये बड़ा तोफ़ा होगा मेट्रो की तरफ से यात्रियों को संपर्क रहित यात्रा का अनुभाव प्रदान करने का दावा UPMRC कर रही है चूकि मेट्रो आवा गमन का सबसे सुरक्षित तरीका है ऐसे में ये भी माना जा रहा है कि कानपूर मेट्रो नकवल एक आराम दाय से बिना यात्रियों को उनके गंतव तक पहुंचाने में बड़ी मददगार सावित होने जा रही है अगर टिकट की बात की जाए तो दस रुपए से तीस रुपए तक का ये टिकट कॉस्ट होगा और जब प्राइटी सेक्शन आगे बढ़ेगा तो कॉस्ट और बढ़ाई है उसके बाद डिपो फड़ता है लेकिन मेट्रो सेशन अगर आगे बात की जाए गीता नगर है रावतपूर है एल्लार होस्पिटल है और उसके बाद मोती जील मेट्रो सेशन आपका सफ़र इस सरीके से रहेगा 9 मेट्रो सेशन 9 किलो मीटर और 10 से 30 रुपए आपको इस परिवहन के लिए इस सुगम यातायाद के लिए खर्च करने होंगे कानपूर से कैमरामेन पंकल निकम के साथ रतीश तरवेदी एबीपी गंगा